ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे आप सब? दोस्तों अभी हम Review करने वाले हैं Bhakshak का, जो इसी हफ्ते 9 फरवरी को Netflix पर रिलीज हुई एक सत्य घटनाओं से प्रेरित फिल्म है। इसे प्रोड्यूस किया है Shahrukh Khan की रेड चिलीज ने। रेड चिलीज के द्वारा Netflix के लिए बनाया गया जो पिछला कंटेंट था वो था बेताल नाम की web series. Betaal web series में नक्सलियों के कैंप्स का महिमा मंडन किया गया था। नक्सलियों के कैंप्स जो वाइफ स्वैपिंग, बलात्कार और महिलाओं के साथ में होने वाले अनेकों प्रकार के जो बहुत ही जघन्य ऐसे अपराध होते हैं, उनका अड्डा होते हैं ये नक्सलियों के कैंप्स। तो उनका महिमा मंडन, नक्सलियों का महिमा मंडन बेताल नाम की वेब सीरीज़ में देखने को मिला था। तो उसके बाद में रेड चिलीज ने अभी सीधे Bhakshak जैसी फिल्म Netflix के लिए बनाई है। शायद अपनी इमेज सुधारने का प्रयास होगा ये, या पता नहीं क्या रीज़न है, वो तो वही जाने। पर अभी बेताल के बाद में सीधे Bhakshak जैसा कंटेंट रेड चिलीज ने Netflix के लिए बनाया है, जिसके बारे में अभी हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। और कई लोगों के चेहरों से मुखौटे एक प्रकार से इस बार उतर गए हैं इस फिल्म के आने के बाद में। आ, ऐसा मैंने कम से कम ऑब्जर्व किया, देखा, जिसके बारे में विस्तार से अभी हम चर्चा करेंगे। तो इस फिल्म को देखने के बाद में सबसे पहला विचार जो मेरे मन में आया वो यही कि जब ये अपराध बिहार में हुआ था, उस समय योगी जी का शासन अगर बिहार में होता, योगी जी जैसे शासक का शासन अगर बिहार में होता, तो कब का उस बाहुबली का इनकाउंटर हो चुका होता, उसको मिट्टी में मिला दिया गया होता, ज़मीन दोस्त कर दिया गया होता, उसकी संपत्ति पर बुलडोज़र कब का चल गया होता। जैसा कि हमने देखा पिछले छः सात वर्ष, वर्षों में उत्तर प्रदेश में तेरह सौ से ज़्यादा इनकाउंटर हुए हैं, तेरह सौ से ज़्यादा। जो बाहुबली राज, गुंडा राज, अपहरण का रैकेट पूरा चलता था, बिजनेस बना करके रखा था अपहरण को उत्तर प्रदेश में। कैसा गुंडा, कैसी गुंडागर्दी, हर महीने कहीं ना कहीं से दंगों की खबरें, देखा हुआ है वो समय भी हमने। और आज देख लीजिए पिछले छः सात वर्षों में लगातार एक के बाद एक के बाद एक इनकाउंटर्स, उन बाहुबलियों की, अपराधियों की संपत्ति को ज़मीन दोस्त कर दिया गया है, मिट्टी में मिला दिया गया है, सरकार ने अपने कब्जे में ले लिया है। और अब हम देख रहे हैं कैसे कैसे परिवर्तन, कैसे कैसे बदलाव उत्तर प्रदेश में हो रहे हैं। तो मैं जब इस फिल्म को देख रहा था तो बस एक ही बात मन में आ रही थी कि भाई ऐसे अपराधी का तो कब का इनकाउंटर हो जाता, मिट्टी में मिला दिया जाता। पर दुख की बात क्या है पता है, एक बहुत ही आश्चर्य की बात बताऊं। आप देख रहे होंगे अभी बहुत सारी जो एलिट क्रिटिक्स है, वोक वोक्स लिबरल्स वगैरह, Bhakshak फिल्म के बाद में अपने आप को बहुत ही ज़्यादा, जैसे कि उन्हें हमारे देश की बहन बेटियों की, बच्चियों की बहुत चिंता हो, ऐसा दिखावा करते हुए आपको कई सारे लोग सोशल मीडिया पर मिल जाएंगे। उन्हें हमारे बहन बेटियों की बच्चियों, मेरे अनुसार जितना मैंने देखा है, उन्हें हमारे बहन बेटियों की बच्चियों की चिंता नहीं है। वे तो बस एक इंडस्ट्री या उस इंडस्ट्री के जो कुछ इन्फ्लुएंशियल, जो अपने आप को राजा महाराजा वगैरह समझते हैं इंडस्ट्री का, उनकी मानसिक गुलामी और चाटुकारिता में बेचारों ने अपनी सोचने समझने की क्षमता खो दी है। मैं, मेरे मन में उनके लिए भी कोई दुर्भाव नहीं है, वो तो बेचारे विक्टिम है इस इंडस्ट्री के।
पर मानसिक गुलामी और चाटुकारिता के चक्कर में शायद वे अपनी सोचने समझने की क्षमता खो चुके हैं। उन्हें बस मानसिक गुलामी और चाटुकारिता करनी है। वो जिसको सो कॉल्ड स्टार समझते हैं उसका महिमा मंडन उनको करना है, हेड्सॉप वगैरह ऐसा वो लिखेंगे कुछ, हाँ, तो उनका महिमा मंडन करना उनके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बहन बेटियों की हमारे चिंता नहीं है उन्हें। अगर चिंता होती तो सोचिए, अभी कुछ ही महीने पहले Ajmer 92 जैसी फिल्म रिलीज़ हुई थी, बराबर ना? अजमेर दरगाह के जो खादिम है, केयर टेकर, उनके द्वारा मुख्य दोषी, आरोपी भी नहीं, दोषी है, कोर्ट के द्वारा दोषी सिद्ध किया गया। ढाई सौ से अधिक बच्चियों के साथ में बलात्कार किए गए थे उनके द्वारा। विश्व के सबसे बड़े सेक्स रैकेट्स में से, सेक्स जो, जो बलात्कार के जघन्य अपराध है उनमें से सबसे बड़े और सबसे जघन्य अपराधों में से एक उसे कहा जाता है। उस पर फिल्म बनी थी Ajmer 92। हालांकि वो फिल्म भी टेक्निकली वेल मेड नहीं थी, और टेक्निकली छोड़िए उसमें भी जो अपराधी है वो रिलीजियसली कितने इन्फ्लुएंशियल है उसका कहीं पर भी Ajmer 92 में उल्लेख ही नहीं किया गया था। हुँ? मतलब सोचिए, <laughs> जो बात सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मुद्दा होना चाहिए था फिल्म का Ajmer 92 में कि जो अपराधी है वो रिलीजियसली कितने ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल है, उसका एक सिंगल जगह पर भी Ajmer 92 film में उल्लेख ही नहीं था। पर चलो कम से कम उस फिल्म पर या उस फिल्म के विषय पर चर्चा तो कोई करता। उसका पोस्टर रिलीज़ होने के बाद में, टीज़र रिलीज़ होने के बाद में, ट्रेलर रिलीज़ होने के बाद में कहीं पर भी हमने चर्चा किसी के भी द्वारा नहीं देखी। फिल्म पर, फिल्म का Review करना तो बहुत दूर की बात है, किसी ने उसके बारे में चर्चा नहीं की। ढाई सौ से अधिक बहन बेटी और बच्चियों के साथ में इतने जघन्य अपराध, और वो अपराधी कोर्ट के द्वारा दोषी सिद्ध होने के बाद भी खुले घूम रहे हैं, बताइए। पर ऐसी फिल्मों पर, ऐसे विषयों पर तक वे कभी चर्चा नहीं करेंगे। हम्म, बाकी बोलने के लिए तो भाई the Kashmir files का भी उदाहरण दे सकते हैं। कितनी सारी हिंदू बहन बेटियों के साथ में बलात्कार हुए, सामूहिक बलात्कार हुए कश्मीर में। The Kerala story जैसी फिल्म, इन विषयों का तो ये इकोसिस्टम मजाक उड़ाएगा, उनको इग्नोर करेगा या फिर बाहर से बस दिखावा कर देगा। हाँ, तो इन्हें हमारे बहन बेटियों की, बच्चियों की चिंता नहीं है। ये मानसिक गुलामी बस अपनी उसका प्रदर्शन करना चाहते हैं, या वो जिनको सो कॉल्ड स्टार मानते हैं ना, उनकी गुलामी बस करना ये उनके जीवन का मुख्य उद्देश्य है। और दूसरी एक और आश्चर्य की बात मैं आपको बताता हूं दोस्तों। अभी मैंने कहा ना योगी जी के शासन में किस प्रकार से उत्तर प्रदेश में कैसा बदलाव हमने देखा, कैसे बाहुबलियों को, अपराधियों को, गुंडों को ज़मींदोस्त कर दिया गया, उनके एनकाउंटर पर एनकाउंटर हुए। पर ये जो एलिट क्रिटिक्स या वोक्स या लिबरल्स या वामपंथी जो है हमारे देश के, वो तो सोचते हैं कि अभी तो बहुत फांसीवादी शासन है देश में। वो जो एलिट क्रिटिक है जो काफ़ी अपने जो घटिया विचार है उनको ट्राई करते रहते हैं दूसरों के दिमाग में डालने का, पर कोई भी समझदार व्यक्ति उसको रिफ्यूज़ ही कर देगा। तो उन, वो भी बार बार अपने रिव्यूज़ वगैरह में बोलते रहते हैं कि हम कितने पोलराइजिंग टाइम में जी रहे हैं, कितने पोलराइजिंग टाइम में जी रहे हैं, कितने पोलराइजिंग टाइम में जी रहे हैं, बार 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 बोलते रहते हैं। मतलब आज देश में मोदी जी के, योगी जी के शासन में उनको पोलराइजिंग टाइम दिख रहा है। शायद पहले जो हर महीने कहीं ना कहीं से बम धमाके होते थे, हाँ, जो बाहुबली राज था, गुंडा राज था, अपराध थे, अपहरण का रैकेट था, बहन बेटियों का बाहर घूमना तक मुश्किल था, वो समय शायद उनके लिए ज़्यादा बिल्कुल बिल्कुल किसी हेवन की तरह होगा शायद, पता नहीं। अभी उनको पोलराइजिंग टाइम दिख रहा है। और ये हमारे देश का जो एलिट क्लास है, जो अपने आप को बहुत मॉडर्न प्रोग्रेसिव समझता है, हाँ, बहुत अंग्रेजी में बोलना बड़ा जिनको कूल लगता है, ये लोग उन्हीं को सत्ता में लाना चाहते हैं। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, पर अधिकतर ऐसे जो सो कॉल्ड मॉडर्न और प्रोग्रेसिव अपने आप को समझते हैं ना, ऐसे अधिकतर ऐसी मानसिकता एलिट माइंडसेट के जो मैंने देखे हैं, वोक्स लिबरल्स वगैरह, वो उन लोगों को सत्ता में लाना चाहते हैं जो तथाकथित समाज समाजवादी, तथाकथित सोशलिस्ट कम्युनिस्ट विचारधारा के, वामपंथी विचारधारा के लोग हैं, उनको वो सत्ता में वापस लाना चाहते हैं। हमने देखा था योगी जी के शासन से पहले उत्तर प्रदेश पुलिस से समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान वो भैंसे ढूंढवाते थे। आज पूरे देश में उत्तर प्रदेश पुलिस का कैसा नाम है देखिए। पहले क्या हालात बना करके रख दिए थे शासन प्रशासन के पिछली सरकारों ने, पर ये यही एलिट्स और वोक्स वो उन्हीं को सत्ता में वापस लाना चाहते हैं जिन्होंने दशकों से इन बाहुबलियों को पाल पोस कर बड़ा करके रखा था। जो बाहुबली ऐसे जघन्य अपराध करते हैं उनको जिन्होंने बड़ा करके रखा, उनको ये वापस लाना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि भाई वो सोशलिस्ट माइंडसेट के हैं, कम्युनिस्ट माइंडसेट के हैं, तथाकथित सेक्युलर माइंडसेट के हैं, और डिग्रियां है भाई उनके पास में। अखिलेश उनके पास में शायद यूनिवर्सिटी ऑफ ऑस्ट्रेलिया की कोई डिग्री है, <laughs> राहुल गांधी के पास में शायद हार्वर्ड की ऑक्सफोर्ड की, हार्वर्ड या ऑक्सफोर्ड की कोई डिग्री है। तो ये पढ़े लिखे है भाई उनके अनुसार। हाँ, मोदी जी योगी जी तो अनपढ़ है, that's why education is important. तो वो ऐसे एजुकेटेड लोगों को वापस सत्ता में लाना चाहते हैं जिन्होंने इन बाहुबलियों को ऐसे पाल पोस कर बड़ा करके रखा था, जो ऐसे जघन्य अपराध करते थे वगैरह वगैरह। चलिए, तो ये बड़ी विडंबना है, बहन बेटियों की बच्चियों की चिंता नहीं है इन्हें, बस सिलेक्टिव आउटरीच करना है और अपने सो कॉल्ड स्टार्स की मानसिक गुलामी करनी है, चाटुकारिता करनी है, वो उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण है। सोचिए, मतलब इतने गंभीर विषयों पर बनी फिल्मों में भी कैसे दोगलापन स्पष्ट रूप से हम देख पा रहे हैं ना। चलिए, बाकी Bhakshak की जो कहानी है, बंसी साहू नाम का जो एक बाहुबली कह सकते हैं, पॉलिटिकली काफ़ी इन्फ्लुएंशियल, राजनीतिक रूप से काफ़ी प्रभावी ऐसा व्यक्ति है, और उसका एक बालिका गृह है, गर्ल्स चाइल्ड शेल्टर होम है। वहाँ पर बंसी साहू और उसके जो लोग हैं वो उन बच्चियों के साथ में काफ़ी लंबे समय से दुष्कर्म करते आ रहे थे। वो बात जब एक रिपोर्ट के माध्यम से सामने आती है, उसके बाद में वैशाली नाम की एक पत्रकार, जो कैरेक्टर Bhumi Pednekar ने प्ले किया है, वो इन सबको एक्सपोज करने का निर्णय लेती है और उस इसके बाद में उसके मार्ग में क्या क्या विघ्न बाधाएं आती है, वही इस फिल्म की कहानी है। Ajmer 92 की कहानी भी बिल्कुल सेम थी, कुछ भी नहीं, इसी प्रकार का प्रेजेंटेशन था। उसमें भी एक पत्रकार दिखाया था, जिसके पास में ये जानकारी उससे प्राप्त होती है, फ़ोटोज़ आदि, और उसके बाद वो जो ये केयरटेकर्स है, खादिम जो फारूक और नफीस चिश्ती जिन पर ये आरोप सिद्ध हुए हैं, तो उनको वो एक्सपोज करने में लग जाता है। वहाँ पर हालांकि दो पत्रकार दिखाए हैं, एक भ्रष्ट दिखाया है और एक अच्छा पत्रकार। तो वो जो अच्छा पत्रकार है वो अभी एक्सपोज करना चाहता है इस सेक्स रैकेट को, जो बच, बहन बच्चियों के साथ में जो दुष्कर्म हुआ था उस उसे। तो Ajmer 92 का भी प्रेजेंटेशन ही था, हालांकि वो काफ़ी चीप लगती है फिल्म, प्रेजेंटेशन मतलब डायरेक्शन उतना बढ़िया नहीं था वहाँ पर। हालांकि ऐसे जो प्रोजेक्ट होते हैं Ajmer 92 जैसे, वहाँ पर तो डायरेक्शन ख़राब ही हो जाता है बॉलीवुड से, और ऐसे प्रोजेक्ट्स के पीछे कोई बड़े प्रोडक्शन हाउस भी खड़े नहीं होते, कोई बड़े ओटीटी प्लेटफॉर्म्स भी खड़े नहीं होते। Ajmer 92 की मैं बात कर रहा हूँ, वो फिल्म तो अभी भी आपको कहीं पर भी ओटीटी पर मिलेगी नहीं और वो गायब हो जाती है। ऐसी फिल्में भी गायब हो जाती है, ऐसे विषय भी गायब हो जाते हैं, और जो आरोपी है, दोषी है, वो भी खुले घूमते हैं। हाँ, तो न्याय व्यवस्था। चलिए, यहाँ पर कहानी का प्रेजेंटेशन, जैसा कि प्रेजेंटेशन या जो थीम है वो सेम ही मुझे लगी बिल्कुल Ajmer 92 से। आप जब इस फिल्म को देखेंगे तो आपको वो बात पता चलेगी। हालांकि Bhakshak में कुछ और भी एक्स्ट्रा सबप्लॉट्स यहाँ पर ऐड किए गए हैं, जैसे कि जो वैशाली का कैरेक्टर है उसके बाद में कुछ फेमिनिस्ट एजेंडाज को भी उन्होंने पुश किया है। जैसे कि जो वैशाली है, विवाह को सात वर्ष छः वर्ष हो चुके हैं पर अभी भी उन्हें संतान नहीं हुई है, तो परिवार के लोग पूछते रहते हैं कि संतान कब होने वाली है, बच्चा कब होने वाला है, आदि आदि। तो वैशाली आ, वो कहती कि मैं अपने पैशन को फॉलो करना चाहती हूँ, तो ये बार बार मुझसे क्यों पूछते हैं, पति के साथ में वो झगड़ा आदि करती है। और वही और भी कुछ ऐसे डायलॉग्स वगैरह, तो वो भी एक सबप्लॉट उन्होंने ऐड किया था। हालांकि मुझे एक ही बात कहनी है, जो भी अपने आप को बहुत मॉडर्न, प्रोग्रेसिव वगैरह समझते हैं, अगर आपको विवाह के बंधन जो होते हैं, विवाह में एक पति का हो पत्नी का हो, दोनों का ही जो कर्तव्य होता है, अगर आपको उन कर्तव्यों का पालन नहीं करना, स्त्री हो पुरुष हो, आपको अगर उन कर्तव्यों का पालन नहीं करना और अपने सो कॉल्ड ड्रीम्स या सो कॉल्ड पैशन को फॉलो करना है तो करिए ना, खुलकर मज़े करिए, अकेले रहिए, अपने पैशन को, ड्रीम्स को फॉलो करिए। फिर कम से कम अगर आपको जिन कर्तव्यों का पालन ही नहीं करना तो वहाँ जाओ ही मत, मेरे अनुसार तो यही मेरा कहना है। बाकी ठीक है, मतलब उन्होंने वो सबप्लॉट डाला यहाँ पर, तो राइटर उन, उन्होंने अपने विचार उसके माध्यम से व्यक्त किए हैं। इसके अलावा जो विलन है आ, उसके साथ में religious सिंबलिज्म पर बहुत उन्होंने ध्यान दिया है। जैसे कि वैशाली का कैरेक्टर जब बंसी साहू के घर पर जाता है तो वहाँ पर कलश स्थापना का फ़ोटो बंसी साहू का लगा हुआ है, या उसकी बेटी आरती की थाली लेकर के पूजा करने के लिए आ रही है, या फिर एक दिन एक हत्या करनी होती है लड़की की, तो बंसी साहू कहती कहता है कि आज माता का दिन है, नहीं तो मैं ही हत्या कर देता। नीचे सबटाइटल्स में दुर्गा माँ लिखा हुआ है। और भी पूरे उस बालिका गृह में जगह जगह पर हर कैमरा एंगल में कहीं ना कहीं पर आपको हर रूम में, ऑफिस में वगैरह देवी देवताओं के फोटो, श्री विग्रह वगैरह हर जगह पर आपको देखने को मिलेंगे। तो डायरेक्टर ने इस religious सिंबलिज्म पर काफ़ी बारीकी से ध्यान दिया है। इवन आपको फिल्म देखते हुए ऐसा भी लगेगा कि जो मुख्य विषय है बच्चियों के साथ में होने वाले दुष्कर्म, उसकी अपेक्षा डायरेक्टर का मुख्य धाम ध्यान religious सिंबलिज्म पर था। मतलब बच्चियों के साथ में होने वाला दुष्कर्म, इसको शायद वो सेकेंडरी उन्होंने रख दिया था। religious सिंबलिज्म पर हमें कितना ज़्यादा बारीकी से ध्यान देना है, इस पर शायद उनका मेन फोकस था। ऐसा भी फिल्म देखते हुए आपको भी लगेगा। और एक और बात, Bhumi Pednekar को जो उन्होंने कास्ट किया है, वो बात मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं कि क्या सोचकर Bhumi Pednekar को उन्होंने कास्ट किया, क्योंकि जो एंडिंग में उन्होंने एक बहुत ही गंभीर ऐसा मैसेज देने का मैसेज दिया है कि अगर आप इन विषयों को, मतलब हमारे साथ नहीं हो रहा, हमारे परिवार के साथ नहीं हो रहा, तो हम क्यों ध्यान दें इस पर। ये जो विषय Bhumi Pednekar के माध्यम से उन्होंने सामने रखा है, तो उस कारण से उस मैसेज का महत्व कम हो गया, ऐसा मुझे कम से कम लगा। क्योंकि पिछली film thank you for coming Bhumi Pednekar की आई थी, उस फिल्म में हमने देखा सो कॉल्ड पेट्रियार्की के नाम से छाती कूटना, छोटी छोटी स्कूल कॉलेज कॉलेज स्कूल की जो बच्चियां हैं वो उठ कर कह रही है कि मैं ब्रा नहीं पहनूंगी, स्मैश पेट्रियार्की, मैं ये नहीं करूंगी, मैं तो जो मन में आए खाऊंगी, मैं तो पेरी पौना नहीं करूंगी वगैरह वगैरह। तो छोटे छोटे बच्चे बच्चियों को ऐसे बर्बादी, स्मैश पेट्रियार्की के नारे लगवाकर उनको बर्बादी के रास्ते धकेलने का काम एक तो पिछली फिल्म में किया, और उसके बाद ऐसी फिल्म में लेकर के उनके माध्यम से जब ये गंभीर संदेश दिया भी जाता है तो उसका महत्व कम हो जाता है, उसका सीरियसनेस जो होती है वो कम हो जाती है, ऐसा मुझे कम से कम लगा। बाकी film obviously technically well made है, इसमें कोई संदेह नहीं है। Bhumi Pednekar का छोड़कर बाकी सभी के परफॉर्मेंसेस भी यहाँ पर बढ़िया थे। बाकी कहानी की जो थीम है वो मुझे बिल्कुल Ajmer 92 की तरह ही लगी। फ़र्क बस इतना है कि Ajmer 92 टेक्निकली बहुत ही ज़्यादा ख़राब बनी हुई फिल्म थी। मैं इस फिल्म को दूंगा six out of ten stars. Bhumi Pednekar का परफॉर्मेंस एक तो मुझे पसंद नहीं आया, उनकी कास्टिंग भी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, और मुख्य विषय को लेकर दूसरी बातों पर जो डायरेक्टर का अधिक फोकस था, इस कारण से मैंने यहाँ पर इसे six out of ten stars दिए हैं। पेरेंटल गाइडेंस की बात करें तो Bhakshak को ए सर्टिफिकेट के साथ Netflix पर रिलीज़ किया गया है। फिल्म में child abuse, sexual abuse, strong language आदि है। तो आपने अगर इस फिल्म को देखा है तो आपका अनुभव कैसा रहा, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।